हरिओम प्रिय दर्शकों, यदि आपकी मकर राशि या मकर लग्न है, इस वीडियो को पूरा देखिएगा और पूरे ध्यान से देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करेंगे कि नवंबर का महीना कैसा रहेगा, नवग्रह आपको क्या रिजल्ट देंगे, आपका स्वास्थ्य, आपका करियर, आपका व्यापार, दाम्पत्य जीवन, लव लाइफ और विद्यार्थियों के लिए समय कैसा रहेगा। साथ में हम जानेंगे उपाय भी। तो आइए सबसे पहले जान लेते हैं ग्रहों की स्थिति। तो ग्रहों की स्थिति देखी जाए तो द्वितीय भाव में ही शनिदेव विराजमान है, तो तृतीय भाव में राहु, चतुर्थ में देवगुरु बृहस्पति, तो अष्टम भाव में शुक्र, नवम भाव में केतु और दसम भाव में सूर्य, बुध और मंगल विराजमान है। तो यह है ग्रहों की स्थिति। तो आइए सबसे पहले हम चर्चा कर लेते हैं कि नवग्रह आपके स्वास्थ्य के हिसाब से कैसा ये महीना जाने वाला है, नवग्रह क्या रिजल्ट देंगे। तो स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखा जाए तो बहुत अच्छा नहीं, परंतु पहले से तो ठीक है। पहले से जो स्थितियां बनी हुई थी स्वास्थ्य को लेके, उससे स्थितियां ठीक है। खासकर सत्रह सोलह नवंबर के बाद स्थितियां और भी बेहतर हो जाएंगी, क्योंकि शनिदेव अभी तक वक्री थे, अब वो मार्गी भी हो चुके हैं और सोलह नवंबर को सूर्य का भी राशि परिवर्तन हो जाएगा और आपके वो एकादश भाव में चले जाएंगे, तो फिर ठीक हो जाएगा। यदि स्वास्थ्य को लेकर चिंताएं थी तो 16 नवंबर के बाद स्थितियां आपके पक्ष में रहेंगी। <clears throat> और ये ज़रूर है कि आप योग प्राणायाम करते रहें, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। प्रिय दर्शकों, अब हम बात कर लेते हैं विद्यार्थियों की, स्टूडेंट की। तो विद्यार्थियों की बात की जाए तो विद्यार्थियों के लिए समय अनुकूल है। विद्यार्थियों को कहीं ना कहीं अभी तक जहां भ्रम की स्थिति थी, अभी तक जहां मेहनत का रिजल्ट नहीं मिल रहा था, तो अब आपको सफलताएं प्राप्त होंगी। बस ज़रूरत ये होगी कि आपको भ्रमित नहीं होना है और किसी के बहकावे में नहीं पड़ना है, अर्थात अपना टाइम बहुत ज़्यादा सेव करना है। खासकर सोशल मीडिया से ज़रूर सावधान रहें। अब हम बात कर लेते हैं लव पार्टनर की। तो लव पार्टनर के लिए भी स्थितियां सामान्य कही जाएंगी, थोड़ा गंभीर भी कही जाएंगी, क्योंकि यदि आपने अपने क्रोध को कंट्रोल में नहीं रखा, यदि आप अपने पार्टनर के प्रति कहीं ना कहीं पूर्ण रूप से समर्पण नहीं किया, तो समस्याएं बन सकती हैं, वाद विवाद की स्थिति पैदा हो सकती है। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि अपने क्रोध को कंट्रोल में रखना है। यदि आपने क्रोध किया कि काम बिगड़ जाएगा।
अब हम बात कर लेते हैं दाम्पत्य जीवन की। तो दाम्पत्य जीवन की स्थिति देखी जाए तो इसमें उतार चढ़ाव की स्थिति बनने वाली है, परंतु पहले से स्थितियां थोड़ी बेहतर होंगी। पहले से यदि कुछ वाद विवाद चल रहा था तो वहाँ पर थोड़ी स्थितियाँ सामान्य बनेंगी और धीरे धीरे करके दाम्पत्य जीवन बेहतर होता जाएगा। व्यापारियों की बात करें तो व्यापारियों के लिए धन लाभ की स्थिति खासकर 16 तारीख के बाद विशेष रूप से, और इस बात का जरूर ध्यान रखिएगा कि अपने मन को स्थिर रखना है, मन को भटकने नहीं देना है। बाकी धन लाभ तो विद्या व्यापारियों को होने वाला है। अब हम बात कर लेते हैं करियर की। तो करियर की स्थिति देखी जाए तो बहुत बढ़िया। करियर में तो आपको धन लाभ, यश प्रतिष्ठा में वृद्धि और हर तरह से बेहतर है। परंतु वही बात यहाँ भी मैं कहूँगा कि 16 नवंबर के बाद स्थितियाँ और भी ज़्यादा बेहतर होंगी, क्योंकि यहाँ भी सूर्य विराजमान है, वो भी तुला राशि में है, सो नीच के हैं। तो ये 16 नवंबर को सूर्य और मंगल दोनों ही राशि परिवर्तन करके और आपके चले जाएंगे लाभ भाव में। तो फिर 16 नवंबर के बाद कहीं ना कहीं आपको धन लाभ विशेष रूप से चालू हो जाएगा। प्रिय दर्शकों, अब हम बात कर लेते हैं उपाय की। तो उपाय की बात करें तो आपको माँ लक्ष्मी की आराधना करनी है, माँ लक्ष्मी के मंत्रों का जप, माँ लक्ष्मी के मंत्र जो भी आपसे बनते हों, या तो ओम श्रीम नमः ये बीज मंत्र है, इसका भी जप कर सकते हैं, या अन्य मंत्र जो भी बनते हों उनका जप कर सकते हैं, और श्री सूक्तम का पाठ कर सकते हैं, और साथ में हनुमान जी की आराधना आपको निरंतर जारी रखनी है। तो प्रिय दर्शकों, 2024 कैसा रहेगा इसकी भी वीडियो आ चुकी है, तो ज़रूर देखें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।